आज मैं जा रही हूँ मटर पनीर बनाने। मटर पनीर का ये मटेरियल है। ये है तीन से चार प्याज मीडियम साइज़, ये आधा के जी मटर है, ये लहसुन, अदरक है, छील के मैंने रख लिया है, ये पनीर है। पनीर मैंने खुद घर पे ही ग्वाला से दूध लेके फाड़ती हूँ, घर का पनीर है। और ये किचन किंग मसाले हैं, ये काश्मीरी जो मिर्च पाउडर होती है उसका मैंने ले लिया एक स्पून। और ये मैंने का ये मेथी ले लिया कसूरी। और ये जो है कि बारीक कटी हुई टमाटर है। और ये मैंने गरम मसाला घर पे खुद बनाती हूँ पीस करके, घर ही का मसाला मैं डालती हूँ। तो ये मैंने गरम मसाला एक स्पून ले लिया है। और तड़के के लिए मैंने ये तेज़ पत्ता है और ये जो है कि लाल मिर्च है, ये छोटी इलायची है और ये लौंग है, ये गोल मिर्च है, जीरा है, ये सब मैंने दालचीनी ले लिया, ये सब है मेरा तड़के के लिए। हाँ तो ये मैं जा रही हूँ प्याज को, अदरक को, लहसुन को थोड़ा सा फ्राई कर देंगे, तो पका लेंगे। पकाने से इसमें थोड़ा कलर अच्छा आता है। तेल हमेशा इस्तेमाल से डालिए, कम डालिए, सेहत के लिए सही रहता है। मैं बहुत कम तेल में बनाती हूँ, आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये फ्राई करूँगी इसमें। ये देखिए मैं अब प्याज इसमें डालने जा रही हूँ। ये मेरा प्याज है, प्याज इसको मैंने काट लिया था, काट करके इसमें हल्का फ्राई करेंगे और फ्राई करके फिर इसका इसमें जो है कि ये देखिए अदरक मैंने लिया है करीब डेढ़ से दो इंच और सात आठ कलियाँ मैंने लहसुन लिया है। और इसको अच्छे से भूनेंगे ब्राउन होने तक का। ये मेरा प्याज हल्का ब्राउन हो चुका है। अब मैं डालूँगी इसमें बारीक कटी हुई टमाटर। टमाटर को भी इसके साथ पका लेंगे। अब इसमें मैं डालूँगी नमक। नमक मैं इसी में डाल देती हूँ स्वाद अनुसार, अपने स्वाद अनुसार डालिए जितना आपको खाना है। और अब मैं इसको चार से पाँच मिनट मीडियम आंच पे इसको पकाऊँगी। जब ये अच्छे से पक जाएगा तब इसको प्लेट में निकालूँगी, मैं ठंडा करूँगी। ठंडा करके फिर इसका मैं ग्रेवी बनाऊँगी। ग्रेवी बना के तब मैं इसमें जो मटेरियल है उसको डालूँगी। और हाँ, मैंने पनीर कभी फ्राई करके नहीं डालती हूँ क्योंकि इसमें तेल वेस्ट में जाता है और सेहत के लिए भी सही नहीं होता है। तो ये देखिए मेरा मसाला, ये जो टमाटर था, प्याज था, अदरक था, लहसुन था, ये पक चुका है। अब हम इसको निकाल देंगे प्लेट में, ये ठंडा हो जाएगा। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बना के फिर इसको हल्का तेल डाल के इसको मसाला तैयार करेंगे। अभी हम जा रहे हैं इसमें तेल डालने कढ़ाई में और दो तीन चम्मच तेल डाल दिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे तेज़पत्ता। ये तेज़पत्ता मैंने डाल दिया, ये लाल मिर्च डाल दिया, ये छोटी इलायची डाल दिया मैंने, और इसमें ये जो काली मिर्च है, ये लौंग है, ये सब सारे तड़के का डाल दिए हैं। थोड़ा सा इसमें ये अदरक, लहसुन और टमाटर का पेस्ट रखा मैंने, और ये डालने जा रही हूँ, ये डाल दी हूँ मैं। ये देखिए अच्छे से भून रहे हैं। अदरक, लहसुन, टमाटर का पेस्ट है ये। अभी मैं पकाऊँगी, थोड़ी देर पकेगा ये। इसमें मैं जा रही हूँ मीडियम साइज़ एक चम्मच हल्दी डालने, हल्दी पड़ गया इसमें। इसमें मैं किचन किंग मसाला डाल रही हूँ एक चम्मच, और मैं ये कश्मीरी मिर्च आधा चम्मच डाल रही हूँ, और मैं ये गरम मसाला इसमें डाल दे रही हूँ। सब डाल करके अच्छे से मैं पकाऊँगी बढ़िया से। इसको जितना अच्छे से भूनेंगे, क्योंकि मसाला तेल छोड़ दे तब तक मैं भूनूँगी। और बहुत अच्छा ये सब्जी बनता है, आप लोग भी बनाइएगा इसी तरीके से। तो देखिए ये मैं दूध की मलाई, जो दूध घर का दूध होता है, दूध गर्म करते हैं, ऊपर मलाई पड़ जाती है, उसका मैंने दो तीन चम्मच छोटे चम्मच से मलाई ले लिया है। इसको डालने से कलर अच्छा आता है और टेस्ट भी थोड़ा सही लगता है। ऊपर से मसाले में लास्ट में डाल दीजिए, वे भी मिला करके अच्छे से पका करके तब मैं इसमें डालूँगी पनीर और मटर, दोनों मिक्स करके पकाऊँगी। तब आपको दिखा रहे हैं, देखते रहिए आप लोग कैसा बना रहे हैं। आप लोग बताइएगा कमेंट करके कैसा बना है, कैसा लग रहा है खा करके। कभी भी मटर डालिए पनीर में तो हल्का सा गर्म पानी में इसको धुल लीजिए। गर्म पानी में इसको धुलने से इसका कलर अच्छा आ जाता है और मटर भी अच्छा लगता है। ये देखिए मैं इसमें मसाला मेरा पक गया है। लास्ट में मैं इसमें कसूरी मेथी डाल दे रही हूँ। कसूरी मेथी भी चला के इसमें मिक्स कर देंगे।
अभी मेरा कसूरी मेथी इसमें मिक्स हो गया और पनीर मैं डालने जा रही हूँ अब। और आप लोग देखिए, पनीर मैं घर पे फाड़ी हूँ, घर का दूध का है। और फिर ये देखिए, इसमें मैं फ्राई नहीं की हूँ। फ्राई करने से तेल ज़्यादा लगता है, सेहत को नुकसान होता है। बिना फ्राई का ही मैं डाल दी हूँ। आप लोग देखिए, बनाइए। आप लोग भी सेहत का ध्यान दीजिए। देखिए तो ये मैं मटर डालने जा रही हूँ। हल्का सा गर्म पानी में इसको, खौलते पानी में मैंने धुल लिया है। धुल करके इसकी कलर भी अच्छा आ गई है। इसको हल्का सा गर्म पानी में डाल के धुलेंगे तो कलर अच्छा लगता है। और ये मान के चलिए मटर जो है पक भी जाता है फिर। तो ये देखिए, ये मेरा पनीर बन के तैयार होने वाला है। दो तीन मिनट में मैं इसमें पानी डाल दूँगी। और बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। देखिए, मैं इसमें जा रही हूँ पानी डालने। बहुत ज़्यादा इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, इसमें ज़्यादा ग्रेवी से इसकी टेस्ट अच्छा नहीं लगती है। हल्का लटपटा बनाइए, बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। देखिए, मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। मैं अक्सर बनाती रहती हूँ, खाती रहती हूँ। मैंने सोचा कि बनाऊँ और आप लोगों को भी रेसिपी दिखाऊँ कि कैसे कैसे ये बनता है मटर पनीर। बाकी अन्य लोगों का भी आप लोग देखते हैं, एक बार मेरा भी आप लोग देखिए कैसा लग रहा है, कमेंट करके बताइएगा। ये देखिए, मेरा मटर पनीर बन के तैयार हो गया। कितना लटपटा, कितना अच्छा, कितना टेस्टी बना है। मैंने पनीर को भी नहीं फ्राई किया और हल्का सा मटर को गर्म पानी में मैंने इसको धुल दिया। देखिए कलर मटर का कितना अच्छा आया, इससे मटर कलर चला जाता है। गर्म पानी में इसको हल्का सा धुल दीजिए, ये नहीं जाएगा कलर। अब मैं इसको सर्व कर रही हूँ, आप लोग को दिखा रही हूँ सर्व करके। देखिए मैंने सर्व कर लिया। इसमें थोड़ा बर्तन छोटा मेरा पड़ गया। अब मैं इसमें धनिया की पत्ती डाल रही हूँ। आप लोग बना करके खा करके बताइएगा कैसा बना है। आप लोग कमेंट करते हैं तो हमको भी अच्छा लगता है और बनाने का मन करता है कि और कुछ बनाएं और कुछ आप लोग को बना के दिखाएं।